नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजकमल राय और Technical Funda Ray पे आप लोगों का स्वागत है। फ्रेंड्स, ऑलरेडी हमारा यूट्यूब चैनल पे चल रहा है टेक्निकल का क्लास जो कि limit fit and tolerance है। और ये क्लास फ्रेंड्स जो limit fit tolerance, ये interchangeability का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। interchangeability मतलब जो हम प्रोडक्शन सेक्टर में यूज़ करते हैं, जो प्रोडक्शन कोई भी पार्ट्स को हम बनाते हैं फ्रेंड्स, ठीक है, उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है limit fit and tolerance friends. और आ, मेरा यूट्यूब चैनल पे आप लोग आप लोग अगर नया हो तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके साथ साथ शेयर भी कीजिए मेरे चैनल को फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं मेरा नया टॉपिक आज का। देखिए फ्रेंड्स, ऑलरेडी आज का जो टॉपिक है वो होगा fit. तो fit देखिए यहाँ पे fit क्या है, देखिए मैंने यहाँ पे एक थ्री डी का ड्राइंग बना के रखा है फ्रेंड्स, जो ये थ्री डी व्यूज़ है। मान लीजिए ये जो बीच में जो है फ्रेंड्स ये शाफ्ट है हमारा, ठीक है, और ऊपर का जो ये मानिए ये हॉब है, हॉब और उसको उसके साथ साथ आप बोल सकते हो बुश बेयरिंग भी बोल सकते हो फ्रेंड, ठीक है, और हाउसिंग भी बोल सकते हो फ्रेंड, उसको हाउस भी बोल सकते हो। तो हाउस के अंदर का एक शाफ्ट है। तो मानिए जब हम इसको असेंबली करेंगे तो उसी असेंबली के टाइम हम उसको आ, मतलब एक आइडिया कर पाएंगे कि ये कितना टाइट है और कितना लूज है फ्रेंड, ठीक है। तो देखिए fit का जो डेफिनेशन है फ्रेंड्स वो इसमें क्या लिखा है, fit is the degree of tightness और लूजनेस फ्रेंड, ठीक है, टाइटनेस और looseness of two mating part that is hole and shaft. Hole मतलब क्या है, हमारा जो हाउसिंग है उसका होल है अंदर इंटरनली और शाफ्ट है, ठीक है, जो हमारा मेल पार्ट है वो शाफ्ट है। तो शाफ्ट और आ, हमारा जो होल है दो दोनों जब मेटिंग हम करते हैं या तो जब हम असेंबली करते हैं उसको, तो कुछ हम हमारे एक ऑब्जर्वेशन पे आता है यहाँ ये कितना टाइट है और कितना लूज है फ्रेंड, ठीक है। तो हम अगर डेफिनेशन में एक्सप्रेस करेंगे इसको fit को तो क्या होगा ना, fit is the degree of tightness और looseness of two mating parts that is hole and shaft with respect to their dimensional difference before assembly, ठीक है। तो उसके बाद देखते हैं fit, अब समझ में आ गया fit का है। फिर आता है expression of fit friend. Expression मतलब क्या है, हम कैसे इसको एक्सप्रेस करेंगे। नॉर्मली तो हम, हाँ हमारा ऑब्जर्व में आ गया है, हम जब फिटिंग कर रहे हैं दो पार्ट्स को तो हम इसको कैसे आ, कोई एक मानिए कोई एक ड्राइंग है या तो कोई एक डिज़ाइन है फ्रेंड्स, ठीक है, ड्राइंग और डिज़ाइन है, तो उस डिज़ाइन में हम कैसे एक्सप्रेशन करेंगे। मानिए हमारे पास कुछ ड्राइंग है, वो ड्राइंग को देख के हमको कुछ एक पार्ट्स को मैन्युफैक्चरिंग करना है। मानिए शाफ्ट को मैन्युफैक्चरिंग करना है, उसके साथ साथ हमारा जो हॉल है, मतलब कोई एक हॉब है, उसको भी मैन्युफैक्चरिंग करना है। तो हमको कैसे पता चलेगा कि कितना उसका डायमेंशन है और कैसे कौन सा fit हमको दे, देना है। तो उस fit को अगर एक्सप्रेस करना है तो क्या, देखिए इसका डेफिनेशन पढ़ लेते हैं ना। ये fit is express by writing the basic size of the fit of both the shaft and hole followed by symbol. देखिए पहले तो fit को कैसे एक्सप्रेस करते हैं ना, बेसिक साइज। ये देखिए यहाँ पे एग्जांपल दिया है फ्रेंड थर्टी एच सेवन जी सिक्स। तो थर्टी जो है फ्रेंड यहाँ पे जो ये है, ये क्या होता है यहाँ पे बेसिक साइज हो जाता है फ्रेंड, ठीक है। और ये जो एच सेवन जी सिक्स है ये उसका tolerance का जो एक चार्ट मैंने बताया था फ्रेंड्स LIMIT में, तो उसके अंदर हॉल का ये एच सेवन हॉल का है और जी सिक्स है ये शाफ्ट का है, ठीक है। ठीक है, ये दो मैं ऑलरेडी इसका ऑलरेडी बताया था फ्रेंड प्रीवियस क्लास में, तो आपको अगर प्रीवियस क्लास नहीं देखा फ्रेंड तो क्लास आप देख लीजिए, उसके बाद आपको ये पूरा क्लियर हो जाएगा एच सेवन जी सिक्स क्या है, ठीक है। तो देखिए हमारे fit यहाँ पे क्या है ना, तीन प्रकार का fit होता है फ्रेंड्स, जनरली हमारे थ्री टाइप्स होता है। एक है क्लियरेंस fit, दूसरा होता है ट्रांजिशन fit और एक होता है इंटरफेरेंस fit, ठीक है। तो पढ़ लेते फ्रेंड, पहले देख लेते ये है हमारा क्लियरेंस fit. तो क्लियरेंस fit क्या है, in a fit clearance is the difference between shaft and hole size of the shaft always positive. देखिए क्या है क्लियरेंस मतलब क्या है, कुछ हमारा गैप रहेगा बीच में, या तो जो आ, हमारा जो होल रहेगा शाफ्ट से हल्का सा बड़ा रहेगा तभी जाके बीच में क्या हल्का सा गैप रहेगा फ्रेंड, ठीक है। आप देखिए आप डे टू डे आपको लाइफ लाइफ में बहुत सारे fit देखा, जैसे कि आप मानिए सिंपल से एग्जांपल मैं दे रहा हूँ एक पेन पेन का कैप। तो पेन का जो कैप है आप पहले क्या करते हैं, कैप का जब लगाते तो नॉर्मली वो क्लियरेंस रहता है, फिर जब आप टाइट करके पुश करते तो वो क्या होता है, इंटरफेरेंस fit होता है। तो देखिए एक कैप में आपका दो टाइप्स का fit मिलता है। पहले आपका जब तक आप ज़्यादा प्रेस नहीं करेंगे तब तक आपका क्या क्लियरेंस मिलेगा, मतलब कुछ गैप है दोनों में। सिंपल सी मान लीजिए आपका जो कैप है वो होल है और जो आपका पेन है वो शाफ्ट है, तो सिंपल सी वहाँ पे आपको पता चल रहा है कि जो दो पेन और शाफ्ट के अंदर, सॉरी पेन और हमारे कैप के अंदर क्या हल्का सा क्लियरेंस आ रहा है, ठीक है। तो सिंपल सी क्या है, जो दो दो साइज है, एक होल है और एक शाफ्ट का शाफ्ट का साइज है, दोनों में से कुल क्लियरेंस रहेगा। और जो आ, हमारा जो अगर डिफरेंस देखेंगे दोनों का तो हल्का सा वहाँ पे क्या पॉजिटिव आएगा हमेशा, ठीक है। तो क्लियरेंस fit देख लेते हैं पहले क्या है कि इसको हम क्लियरेंस बोलेंगे और ये भी है क्लियरेंस fit. तो क्लियरेंस का सिंपल से मतलब क्या है, हल्का सा गैप रहेगा। तो क्लियरेंस fit क्या है friend, it is it is a fit which is always give clearance. तो जो fit हमको हमेशा क्लियरेंस देगा उसको हम बोलेंगे क्लियरेंस fit, ठीक है। In which tolerance zone of hole will be above the tolerance zone of shaft. देखिए तो यहाँ पे पहले ये मैंने यहाँ पे एक ड्राइंग देखिए, ये होल है फ्रेंड, ठीक है, ये शाफ्ट है।
तो होल के अंदर ये शाफ्ट है, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पे दो, ये जो आप रेड कलर देख रहे हो फ्रेंड, यहाँ पे जो कलरिंग किया है रेड कलर, ये हमारा tolerance जोन है, ये होल का tolerance जोन है। और ये जो शाफ्ट का दिया है जो हमारा रेड कलर, ये हमारा शाफ्ट का tolerance जोन है। तो शाफ्ट का देखिए यहाँ पे ये जोन के अंदर हम डिवाइड कर सकते हैं दो, एक तो है लोअर LIMIT है हमारा, ठीक है, हम इसको लोअर या तो मिनिमम LIMIT भी बोल सकते हैं फ्रेंड, लोअर LIMIT और मिनिमम LIMIT, और उसके साथ ऊपर हमारे क्या अपर LIMIT और मैक्सिमम LIMIT है। उसी तरह सेम है फ्रेंड हमारा यहाँ पे होल पे, होल पे भी ये हमारा अपर LIMIT है यूएल मान लीजिए, और लोअर LIMIT है एलएल मान लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये जो क्या बोल रहा है, with tolerance zone of the hole, देखिए ये tolerance जोन है होल का, will be above the tolerance zone of shaft. हमेशा क्या होगा, मानिए ये हमारा एक सेंट्रल, हमारा जीरो लाइन है, जीरो लाइन के ऊपर हमेशा ये मानिए हमारा tolerance जोन है, ये मैंने बनाया tolerance जोन, ये tolerance जोन मानिए हमारा होल का है, और हमेशा जीरो लाइन से, मानिए जीरो लाइन है, जीरो लाइन से हमारा हमेशा होल का tolerance जोन ऊपर रहेगा। या तो सिंपल सी यहाँ पे ड्राइंग देखिए, ये जो हमारा tolerance जोन है ये शाफ्ट का है, ये tolerance जोन हमारा है होल का फ्रेंड, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, होल का tolerance जोन हमेशा शाफ्ट से ऊपर रहेगा, तभी जाके हम इसको क्या बोल पाएंगे, क्लियरेंस fit. उस कंडीशन में जो भी fit होगा हमारा क्लियरेंस fit आएगा। तो क्लियरेंस fit भी हमारे अंदर क्या है, टू टाइप्स का डिवाइड किया है, एक है हमारा मैक्सिमम क्लियरेंस, दूसरा है हमारा मिनिमम क्लियरेंस। तो मैक्सिमम क्लियरेंस देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सिंपल से जो हमारा अपर LIMIT है और लोअर LIMIT है हमारा शाफ्ट का, अपर LIMIT हमारा किसका है, होल का, ठीक है, लोअर LIMIT हमारा शाफ्ट का। तो देखिए यहाँ से यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस ज़्यादा लग रहा है, ठीक है, तो हमारे यहाँ का मैक्सिमम क्लियरेंस है। और ये जो हमारा लोअर LIMIT है और हमारा अपर LIMIT शाफ्ट का, लोअर LIMIT हमारा होल का, ये दोनों का जो डिफरेंस हमको यहाँ पे कम लग रहा है। तो वही है मैक्सिमम क्लियरेंस क्या है, इन ए क्लियरेंस fit और ट्रांजिशन fit. तो जहाँ पे हमारा मैक्सिमम क्लियरेंस हो रहा है, देखिए ये हमारा मैक्सिमम डिस्टेंस हो रहा है दो tolerance जोन में, तो उस कंडीशन में हम उसको क्या बोल पाएंगे, ट्रांजिशन fit बोलेंगे। ट्रांजिशन fit का मतलब ऐसा होता है फ्रेंड कि ना वो क्लियरेंस fit में जाएगा ना ही वो इंटरफेरेंस fit में जाएगा, ठीक है। तो जहाँ पे मैक्सिमम क्लियरेंस आएगा वहाँ पे हम उसको ट्रांजिशन fit भी बोल सकते हैं। तो इन ए क्लियरेंस fit और transition fit, it is the difference between the maximum of the hole and the minimum shaft. अगर आपको मैक्सिमम क्लियरेंस कोई क्वेश्चन में आता है फ्रेंड्स, कोई न्यूमेरिकल क्वेश्चन, ये तो बाद में बताऊंगा न्यूमेरिकल क्वेश्चन फ्रेंड इसके बाद, ठीक है। अभी तो इसका डेफिनेशन और बेसिक कॉन्सेप्ट में बता रहा हूँ। तो जो fit difference between the maximum hole, देखिए यहाँ पे ये होल है, होल का ये मैक्सिमम है, मैंने ऊपर LIMIT बताया वही मैक्सिमम होल होता है, and the minimum of the shaft, जो लोअर LIMIT होता है शाफ्ट का, ठीक है। तो ये दोनों में से जो डिफरेंस आता है, ये डिफरेंस हमारा क्या बोलेंगे हम उनको, क्लियरेंस और ट्रांजिशन fit, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं मिनिमम क्लियरेंस क्या आता है, in clearance fit it is the difference between minimum hole and maximum of the shaft. देखिए मिनिमम होल मतलब lower limit of the hole and upper limit of the shaft, simple सा फ्रेंड। तो दोनों के देखिए यहाँ पे डिस्टेंस कम है, यहाँ पे डिस्टेंस ज़्यादा है फ्रेंड, यहाँ पे डिस्टेंस कम है। तो देखिए यहाँ पे आ, एक नोट लिखा है क्या, there is always clearance between the hole and the shaft. यहाँ पे शाफ्ट होगा फ्रेंड, मिसिंग है। तो देखिए there is always clearance, हमेशा क्लियरेंस रहेगा होल एंड शाफ्ट के बीच में। कौन से केस में, जब हमारा क्लियरेंस fit आएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो समझ में आएगा फ्रेंड्स क्लियरेंस fit ऑलरेडी। अब नेक्स्ट देख लेते हैं फ्रेंड का इंटरफेरेंस fit. देखिए यहाँ पे ट्रांजिशन fit का इतना कुछ मैक्सिमम रोल, बड़ा रोल नहीं है, पर ट्रांजिशन fit का आप मतलब समझ ले जहाँ क्लियरेंस नहीं होता है, मैक्सिमम क्लियरेंस होता है जहाँ पे आपको कुछ हो, मतलब मानिए एक बड़ा सा होल है और अंदर आप डाल रहे हैं छोटा सा एक शाफ्ट, तो वो आपको कौन सा fit मान लीजिए, कुछ उस मतलब कुछ fit ही नहीं होगा, तो उस कंडीशन में आप उसको क्या बोलोगे, ट्रांजिशन fit. वैसे इंटरफेरेंस fit मतलब क्या होता है, एक सिंपल सी इंटरफेरेंस का ये जो मीनिंग है फ्रेंड्स, इसका मीनिंग मानिए हम बातों बातों में बोलते हैं इंटरफेयर क्यों कर रहे हैं मेरे पर्सनल पे, तो यहाँ पे इंटरफेरेंस fit मतलब क्या है, एक मानिए होल है और एक होल से थोड़ा शाफ्ट का साइज थोड़ा सा बड़ा होगा, तो क्या वो टाइटली fit होगा, तो मतलब वो इंटरफेयर करेगा अंदर, मतलब वो जब अंदर जाएगा तो थोड़ा टाइटली जाएगा। तो देखिए डेफिनेशन क्या है, in which the difference between the size of the hole and shaft before assembly it is the negative होगा, ठीक है फ्रेंड्स। मतलब क्या होगा, देखिए यहाँ पर ड्राइंग है फ्रेंड्स, ये हमारा होल है, ये हमारा शाफ्ट है। देखिए हमारा जो tolerance जोन दिख रहा है फ्रेंड, यहाँ पे जो ये मैरून कलर का है, सॉरी हमारा वायलेट कलर का है, तो ये ऊपर हमारा क्या है, शाफ्ट का जो tolerance जोन है, देखिए यहाँ पे होल का tolerance जोन से ऊपर चला गया, तो यहाँ पे क्या नेगेटिव हो रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। और क्लियरेंस पे हमेशा क्या होता था, पॉजिटिव होता था फ्रेंड, ठीक है। तो देखिए in the case shaft is always larger than the hole size, मैंने वही बताया, ये ये होल से शाफ्ट का क्या होगा, हमेशा शाफ्ट का साइज बड़ा होगा फ्रेंड। देखिए मैक्सी, ठीक है। तो फिर तो इंटरफेरेंस का मतलब होता है, अभी देखते हैं इंटरफेरेंस fit क्या है ना। इंटरफेरेंस fit में प्रोवाइड इंटरफेरेंस, देखिए it is the fit which always provide interference. Interference मतलब क्या है, होल का जो ये जो होल का साइज देखिए फ्रेंड, यहाँ से यहाँ तक ये होल है ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक देखिए ये शाफ्ट है, तो यहाँ पे ड्राइंग पे आपको पता चल रहा है कि शाफ्ट का साइज हल्का सा क्या होगा, होल से बड़ा हो जाएगा। तो उस कंडीशन में जो भी fit होगा, बड़ा होगा तभी तो हम बोलेंगे इंटरफेरेंस हो रहा है, और उस कंडीशन में आप बड़ा लेके आप फिटिंग कर रहे हो तो उस कंडीशन में आप बोलेंगे इंटरफेरेंस fit हो रहा है, ठीक है। तो here is the second point देख लीजिए, here is the tolerance zone of the hole will below the tolerance zone of the shaft. तो देखिए ये जो होल का जो tolerance जोन है, देखिए ये नीचे आ रहा है शाफ्ट का tolerance जोन से फ्रेंड, ठीक है।
Now get personal loan in your account.
तो नेक्स्ट देख लेते हैं फ्रेंड्स, ये हो गया इंटरफेरेंस fit. अभी देखिए यहाँ पे दो टर्म्स आ रहा है, एक है मैक्सिमम इंटरफेरेंस और एक आ रहा है मिनिमम इंटरफेरेंस, ठीक है। तो ये एक एग्जांपल दिया है twenty five H seven P six. Example कभी कभार एग्जाम पे आता है friends, twenty five H seven P six कौन सा fit है, तो ये इंटरफेरेंस fit है। और ये यहाँ पे भी आता है फ्रेंड कि thirty H seven G six कौन सा है, थर्टी की जगह आपको ट्वेंटी फाइव दे देगा, बोलेगा twenty five H seven by G six ये कौन सा fit है, तो आपको सीधा सा बोल देना है कि फ्रेंड्स ये हमारा क्लियरेंस fit है, ठीक है। तो देखिए मैक्सिमम इंटरफेरेंस में क्या है वही मैंने बताया, देखिए फ्रेंड्स सेम ही है, ये हमारा अपर LIMIT लोअर LIMIT है, यहाँ पे भी हमारा अपर LIMIT और लोअर LIMIT है, ठीक है। तो जो शाफ्ट का यहाँ पे थोड़ा डेफिनेशन चेंज होता है, शाफ्ट का ऊपर मैक्सिमम और होल का मिनिमम, शाफ्ट का ऊपर LIMIT और होल का लोअर LIMIT, उसका जो डिस्टेंस देखिए ये यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस ज़्यादा है, ठीक है, तो इसको हम बोलेंगे मैक्सिमम इंटरफेरेंस। और ये छोटा सा डिस्टेंस है देखिए यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, उस डिस्टेंस को हम देखिए यहाँ पे दिया है मिनिमम इंटरफेरेंस का, यहाँ से छोटा सा इतना सा, और यहाँ पे यहाँ तक देखिए बहुत बड़ा है, तो यहाँ पे दिया इंटर मैक्सिमम इंटरफेरेंस फ्रेंड, ठीक है। तो मैक्सिमम इंटरफेरेंस का इन एन इंटरफेरेंस fit और ट्रांजिशन fit. देखिए जहाँ पे मैक्सिमम इंटरफेरेंस आ रहा है, पहले क्या होता था मैक्सिमम क्लियरेंस आ रहा था, उस टाइम हम ट्रांजिशन बोल रहे थे। तो जहाँ पे आपको ना क्लियरेंस मिलेगा ना ट्रांजिशन मिलेगा, वहीं सॉरी इंटरफेरेंस मिलेगा, वहाँ पे हमारा इंटरफेरेंस fit होगा। तो it is the algebraic difference between minimum of the hole and the maximum of the shaft. वही मिनिमम ऑफ the whole मतलब होल का नीचे और मैक्सिमम शाफ्ट मतलब शाफ्ट का ऊपर जो हमारा tolerance जोन है। मिनिमम इंटरफेरेंस उसका अपोजिट है आ, क्या maximum of the hole and the minimum of the shaft, ठीक है। तो देखिए अभी आता है ट्रांजिशन fit क्या है। देखिए ट्रांजिशन fit तो मैंने ऑलरेडी बताया थोड़ा सा, तो देखिए फिर पढ़ लेते हैं। It is the fit which may provide some time clearance में बताया था, समटाइम्स क्लियरेंस भी प्रोवाइड करता है और समटाइम इंटरफेरेंस प्रोवाइड करता है, ठीक है। ये दो पॉइंट है फ्रेंड यहाँ पे। तो when this types of fit represented graphically the tolerance zone of the hole and shaft will overlap each other. तो अगर इसको हम ग्राफ ग्राफिकली बोलेंगे, देखिए यहाँ पे क्या होता है, मैंने पहले जो ग्राफ बनाया, ये जो बनाया है फ्रेंड, ये जो जीरो लाइन है उसको ऊपर दिया है, और यहाँ पे क्या होगा, मानिए ये जीरो लाइन है फ्रेंड, और इसका नीचे हमारा क्या होगा, tolerance जोन आ जाएगा, ठीक है। ये होल का होल का tolerance जोन, तो ये हमारा आ जाएगा इंटरफेरेंस fit का। तो बट यहाँ पे ट्रांजिशन fit का क्या होगा ना, ये बोला है ओवरलैप हो जाता है जो दोनों हमारा हमारा जो tolerance जोन फ्रेंड, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कोई भी ओवरलैप नहीं हुआ, ये ऊपर है, ये नीचे ही ऊपर है, और क्लियरेंस fit में क्या है, ये ऊपर है, ये नीचे है, ठीक है। पर हमारा अगर आपको ट्रांजिशन fit को देखना है तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर ऑलरेडी ड्राइंग बना के रखा है। देखिए ये ट्रांजिशन fit है फ्रेंड्स, और ट्रांजिशन fit में देखिए यहाँ पे ये हमारा होल का है और ये हमारा शाफ्ट का है फ्रेंड, ठीक है। ये होल का, ये शाफ्ट का, मतलब ये होल ये शाफ्ट। तो देखिए यहाँ पे ये होल का tolerance जोन है और ये शाफ्ट का tolerance जोन है, तो दोनों ओवरलैप हो, मतलब ऊपर चला गया। देखिए यहाँ पे भी देखिए, तो तीनों फीट का दिया, ये क्लियरेंस फीट देखिए कितना गैप है बीच में, इंटरफेरेंस मतलब क्या है, होल से ऊपर चला गया, और ट्रांजिशन मतलब क्या है, देखिए ओवरलैप हो गया, ठीक है। तो ये तीनों का कंडीशन आपको याद रखना है फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट है। और इसका जो न्यूमेरिकल चैप्टर, जो इसका कैलकुलेशन है, वो मैं टॉपिक लाऊंगा फ्रेंड, ठीक है। कैलकुलेशन टॉपिक में लेकर आऊँगा, जल्दी ही लेकर आ जाऊँगा फ्रेंड, ठीक है। तो फ्रेंड्स ऑलरेडी अगर आपको कुछ डाउट लगे तो आप कमेंट कर सकते हो मेरे वीडियो पे। और देखिए फ्रेंड्स, ये जो आज मैंने ये जो वीडियो है, ये जो fit का ऊपर है, ये fit एक्चुअली क्या होता है ना, ये इमेजिन करना होता है फ्रेंड। ये आपको ओनली ड्राइंग या तो डिज़ाइन में ही पता चलता है, ठीक है। या तो डायमेंशनल जो डिफरेंस होता है वो ड्राइंग पे ही आपको देख के पता चलेगा, नहीं तो आप मेजरमेंट करोगे तभी पता चलेगा। आप बेयर आई में तो बहुत मतलब पता नहीं चलेगा, और आपको जस्ट इमेजिन करना होता है ये पूरा टॉपिक, ठीक है। थोड़ा सा क्रिटिकल है फ्रेंड, पर मतलब इम्पोर्टेंट भी और इंटरेस्टिंग भी है थोड़ा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और मेरे चैनल पे अगर आप नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और प्लीज़ शेयर करिए फ्रेंड्स। Thank you, bye bye, मिलते हैं।